मूवी के स्टार्टिंग में हमें एक जंगल बॉय को दिखाया जाता है जो नदी के किनारे फिशिंग कर रहा होता है। वो एक फिश पकड़ता है और खुशी खुशी अपने घर की तरफ जाने लगता है। जब वो वहां पहुंचता है तो देखता है वहां सब कुछ नष्ट हो चुका था। उसके मम्मी पापा और कबीले के लोग कोई भी नहीं थे। वो ये देखकर बहुत रोने लगता है। तभी वहां एक रोशनी के साथ तूफान आता है और वो जंगल बॉय उसी तूफान में गायब हो जाता है। उसके बाद हमें नोबिता का घर दिखाया जाता है, जहां वो रोते हुए डोरेमोन से कहता है वो घर छोड़ के जाना चाहता है और अपने तरीके से रहना चाहता है और उसके लिए वो डोरेमोन से गैजेट मांगता है। डोरेमोन नोबिता को गैजेट दे देता है, जिसे लेकर नोबिता घर छोड़ के चला जाता है और अपने रहने के लिए अच्छी जगह ढूंढने लगता है। उसके बाद नोबिता पार्क के पास पहुंचता है, जहां वो डोरेमोन के गैजेट के मदद से वहां वो अपना घर बनाता है। उसके बाद हमें जियान, सुजुका और सुनियो को दिखाया जाता है, जहां जियान और सुनियो नोबिता का मजाक उड़ाने लगते हैं और शिजुका नोबिता का अपना ख्याल रखने को कहती है। उसके बाद नोबिता अपने घर में आराम से सो रहा होता है। तभी वहां एक आदमी आकर नोबिता का घर हटाने लगता है। नोबिता के पूछने पर वो आदमी बताता है कि ये जगह उसकी है और उसके परमिशन के बिना यहाँ कुछ नहीं बन सकता। नोबिता वहाँ से चला जाता है और पहाड़ों के बीच घर बनाता है, पर तभी वहाँ जेसीबी आकर नोबिता का घर निकालने लगता है और बताता है ये प्राइवेट जगह है, यहाँ घर नहीं बन सकता। उसके बाद नोबिता सैड होकर वहाँ से जाने लगता है। तभी रोड में जियान और सुनियो मिलते हैं और फिर वो उसका मजाक बनाते हैं, जिसके बाद नोबिता रोते हुए वापस घर आता है और डोरेमोन से एनीवेयर डोर मांगता है, जिससे वो एक अच्छी जगह जा सके जहां उसे कोई परेशान न करे। डोरेमोन उसे एनीवेयर डोर दे देता है और नोबिता एक अच्छी जगह चला जाता है। उसके बाद जियान को दिखाया जाता है, जहां वो अपनी माँ से कहता है मैं इतना काम नहीं कर सकता और घर छोड़ के नोबिता को ढूंढने लगता है। रास्ते में उसे सुनियो मिलता है, वो भी अपना घर छोड़ के नोबिता को ढूंढ रहा होता है क्योंकि उसकी मॉम हर सब्जेक्ट के ट्यूशन जाने को कहती हैं। उसके बाद शिजुका भी वहां आती है, जो बताती है वो पियानो क्लास नहीं जाना चाहती है, इसलिए वो भी घर छोड़ रही है। दूसरी तरफ नोबिता जहां गया था वहां बाढ़ आ जाती है, जिससे वो घर वापस आ जाता है और डोरेमोन से गैजेट मांगता है एक अच्छी जगह जाने के लिए, पर डोरेमोन इस बार उसे गैजेट देने से मना कर देता है। नोबिता बिना गैजेट के घर से जाने लगता है। तभी रास्ते में उसे जियान, सुनियो और शिजुका मिलते हैं जो उससे हेल्प मांगते हैं। दूसरी तरफ नोबिता के डैड और मॉम दो पेट लाते हैं, हैमस्टर, जो चूहे की तरह दिखते हैं, जिसे देखकर डोरेमोन डर जाता है। नोबिता के डैड डोरेमोन को बताते हैं कि ये पेट उनके फ्रेंड के हैं जो शहर से एक हफ्तों के लिए बाहर गए हैं, इसलिए ये पेट एक हफ्ते यहीं रहेंगे।
उन हैमस्टर के डर के कारण डोरेमोन भी घर से बाहर चला जाता है और वो चारों से मिलता है और सब मिलकर एक अच्छी जगह ढूंढने के बारे में बात करते हैं, क्योंकि जापान में हर जगह किसी न किसी की थी। तभी नोबिता कहता है कि हमें ऐसे समय में जाना चाहिए जहां दुनिया में कोई नहीं रहता था और वो सारी जगह हमारी हो जाएगी। ये सुनकर सब बहुत खुश होते हैं और टाइम मशीन से वो सत्तर हज़ार साल पहले वाले दुनिया में चले जाते हैं। वहाँ पहुंचकर वो बहुत खुश होते हैं क्योंकि वो जगह बहुत साफ और सुंदर होती है। डोरेमोन सबको अपने गैजेट देता है जिससे सबको ठंड और ख़तरनाक जानवर से बचने का काम करेगा और उसके बाद वो सब अपनी तरह से अपनी दुनिया बनाने लगते हैं। डोरेमोन जियान को अपना गैजेट देता है जिससे वो घर बना सके और उसे कंस्ट्रक्शन मिनिस्टर बना देता है। उसके बाद वो शिजुका को गैजेट देता है और उसे पर्यावरण मंत्री बनाता है जिससे वो अपने तरह से फूल लगा सके। उसके बाद डोरेमोन सुनियो को एक गैजेट देता है और उस गैजेट के मदद से वो खाने के लिए खेती कर सकता है। जो वो खाना चाहे वो खेतों से उगा सकता था। सुनियो बनता है फॉरेस्ट और एग्रीकल्चर मिनिस्टर। उसके बाद Doraemon.Nobita को एक गैजेट देता है जिसके मदद से वो एनिमल को अपने तरीके से बना सकता था और नोबिता बनता है पेट मिनिस्टर और सब अपना अपना काम करने लगते हैं। दूसरी तरफ हमें मूवी के स्टार्टिंग वाले जंगल बॉय को दिखाया जाता है जो आसमान से फ्यूचर में आ जाता है। इस नए दुनिया को देखकर वो शॉक्ड होता है। उसके बाद हमें नोबिता को दिखाया जाता है जो हंस और घोड़े के म्यूल्स को मिला के एक जानवर बनाता है और दूसरा चील और शेर के म्यूल से और तीसरा ड्रैगन और क्रोकोडाइल के म्यूल से बनता है और ये सारे एनिमल्स बहुत क्यूट होते हैं। और तभी वहाँ डोरेमोन आ जाता है और नोबिता को एनिमल फूड देता है जिसे खाकर वो जल्दी बड़े और ताकतवर बन जाएंगे। नोबिता उन तीनों एनिमल को खाना देता है और उनके नाम रखता है पैगा, डोरेको और गुरी। वहाँ वो सब मिलकर एक बहुत प्यारी और सुंदर जगह बना देते हैं। अपने रहने और खाने का भी इंतजाम कर लेते हैं। काम करने के बाद वो सब खाना खाकर आराम कर रहे होते हैं। तभी उनको अपने दुनिया में जाने का मन होता है और वो सब अपनी दुनिया में वापस आ जाते हैं और वो सब डिसाइड करते हैं वो डेली यहाँ तीन घंटे आकर मस्ती करेंगे। उसके बाद हमें जंगल बॉय को दिखाया जाता है जो कि नोबिता के घर के टेरेस में लेटा होता है और एक सपना देख रहा होता है कि उसके मम्मी पापा और कबीले वालों को कोई बंदी बनाकर ले जा रहा है। तभी उसके नींद खुलती है और वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है। अगली सुबह नोबिता स्कूल से जल्दी घर वापस आकर जल्दी जल्दी होमवर्क करने लगता है। तभी नोबिता की मॉम उसे नीचे बुलाती हैं क्योंकि फ्रिज में रखा सब सामान गायब हो जाता है। वो नोबिता को डांटती है, उसने फ्रिज में रखा सारा सामान कहाँ रखा। जहाँ नोबिता और डोरेमोन बताते हैं कि वो दोनों मिलकर भी फ्रिज का सारा सामान नहीं खा सकते।
वो सोच में पड़ जाते हैं कि सारा सामान आखिर गया कहाँ। उसके बाद नोबिता की मॉम नोबिता और डोरेमोन को सामान लाने को भेज देती हैं। तभी वहाँ जियान और सुनियो भी आ जाते हैं। नोबिता की मॉम बताती हैं वो बाहर गए हैं। सुनियो और जियान नोबिता के रूम जाकर ड्रेस चेंज करते हैं क्योंकि उन्हें अपनी नई दुनिया में जाना होता है। तभी उन दोनों को कोई आवाज़ आती है। जियान अलमारी खोलकर देखता है तो उसमें जंगल बॉय रहता है, जहां जियान उससे पूछता है तुम कौन हो, पर जियान को जंगल बॉय की लैंग्वेज समझ नहीं आती और दोनों में फाइट होने लगती है। तभी वहां नोबिता, डोरेमोन और शिजुका भी आ जाते हैं। जियान नोबिता पर चिल्लाता है कि उसने अपना सीक्रेट किसी और को क्यों बताया। तभी नीचे से नोबिता की मॉम रूम पर आ रही होती हैं। उनके डर के कारण सब टाइम मशीन की मदद से वो वहां से अपनी नई दुनिया में आ जाते हैं। डोरेमोन जंगल बॉय के वेपन को देखकर समझ जाता है कि ये असली आदिवासी लड़का है। उसके बाद डोरेमोन को याद आता है कि जब वो पहली बार इस दुनिया में आए थे तब टाइम मशीन में गड़बड़ हुई थी, जिसकी वजह से टाइम फ्लो में छेद बन गया था, जिसकी वजह से टाइम फ्लो ने उसे अपनी तरफ खींच लिया। ये सब सुनकर किसी को समझ नहीं आ रहा था कि सत्तर साल पहले भी कोई इंसान रहते थे। डोरेमोन शिजुका को जंगल बॉय का ख्याल रखने को कहता है और जियान और सुनियो को इस इलाके में कोई और इंसान है ये पता करने को भेजता है और वो नोबिता के साथ ये पता करने जाता है कि जंगल बॉय कब और किस समय से वो हमारी दुनिया में पहुंचा था। नोबिता डोरेमोन को परेशान कर रहा होता है, तभी गुस्से में डोरेमोन नोबिता को पेट्स को ढूंढने के लिए भेज देता है। नोबिता पेट्स को ढूंढने वहीं जाता है जहां उसने उनको बनाया था। वो एनिमल्स अब बहुत बड़े और ताकतवर हो चुके थे। दूसरी तरफ जंगल बॉय वही बुरा सपना देख रहा होता है और फिर अचानक घबरा के उठता है, जहां वो शिजुका को देखकर घबराकर उस पर हमला करने को तैयार होता है। पर शिजुका उसे समझाती है, घबराओ नहीं, वो उसके साथ ही है और उसे खाने को कुछ देती है। दूसरी तरफ जियान और सुनियो नदी में नहा रहे होते हैं, तभी अचानक उन पर क्रोकोडाइल अटैक कर देता है। पर तभी नोबिता अपने पेट्स के साथ आकर वो जियान और सुनियो को बचा लेता है। इधर डोरेमोन को पता चल जाता है वो जंगल बॉय कहाँ से आया था। नोबिता, जियान और सुनियो भी पेट्स के साथ वहां आ जाते हैं। उसके बाद डोरेमोन सबको बताता है कि ये जंगल बॉय चाइना साइड से आया है और डोरेमोन जंगल बॉय को एक गैजेट दे देता है जिससे वो सब उसकी लैंग्वेज को समझ सके। फिर उसके बाद जंगल बॉय बताता है कि उसका नाम कुकरू है और वो रोशनी के कबीले के ताजीकारा का बेटा है और वो मछली पकड़ने के बाद घर वापस आते समय एक रोशनी के आने के बाद वो गायब हो गया। और वो ये भी बताता है कि अंधकार के लोगों ने उसके कबीले में हमला करके उनको अपने साथ ले गया है।
और वो कई बार हमारे कबीलों में हमला कर चुके हैं। ये सब सुनकर जियान कहता है, तुम सब मिलकर उनका सामना क्यों नहीं करते? तो कुकरू बताता है, हम उन पर हमला नहीं कर सकते क्योंकि उनका सरदार बिजली और तूफानों का राजा है और वो आत्माओं को काबू कर सकता है और उसका नाम है गीगा ज़ॉम्बी। ये सब सुनकर सब बहुत डर जाते हैं। Doraemon बताता है कि वो शायद जादूगर हो सकता है जिससे सब डरते हो। उसके बाद सब एक साथ कुकरू की हेल्प करने का डिसाइड करते हैं और अगली सुबह चाइना जाने को कहते हैं। ये सब सुनकर कुकरू इमोशनल हो जाता है और वो सब रात को सुकून से सो जाते हैं। अगली सुबह वो सब पेट्स के साथ चाइना के लिए निकल पड़ते हैं, जो कि उस जगह से 2000 किलोमीटर दूर था। पर वो पेट्स इतने फास्ट थे कि वो शाम तक वो कुकरू के कबीले तक पहुंच गए थे। वहां पहुंचकर वो सब देखते हैं कि वहां सब तहस-नहस हो चुका था। कुकरू ये सब देखकर इमोशनल हो जाता है। Doraemon कहता है, आज रात वो यहीं बिताएंगे और अगली सुबह आगे बढ़ेंगे। अगली सुबह Doraemon अपने गैजेट की मदद से डायरेक्शन का पता करता है कि उन्हें किस तरफ आगे बढ़ना है और वो नॉर्थ वेस्ट की तरफ जाने लगते हैं। पर Doraemon पेट्स को आगे ले जाने से मना कर देता है क्योंकि वो काफ़ी बड़े होते हैं, जिसके कारण वो छुप सकते हैं और वो कुकरू के लोगों को नहीं ढूंढ पाएंगे। तो वो बैम्बू हेलीकॉप्टर की मदद से आगे बढ़ते हैं। उन्हें रास्तों में कई क्लू मिलते हैं जिससे उन्हें आगे जाने का रास्ता मिलता है। कुछ दूर जाने के बाद उन्हें आखिरकार कुकरू के कबीले के लोग दिख जाते हैं, जिन्हें अंधकार के लोग बंदी बनाकर ले जा रहे होते हैं। तभी Doraemon डोरा ज़ॉम्बी बनकर उन पर हमला करता है और सबको भगा देता है। पर वहाँ एक मिट्टी का पुतला होता है जो बताता है वो तुलसी तांबा है, जो कि गीगा ज़ॉम्बी का वफादार होता है और वो Doraemon और सब पर हमला करने लगता है। तभी Doraemon अपने गैजेट के मदद से उस पर हमला करके उसे तोड़ देता है। पर Doraemon शॉक्ड होता है कि एक मिट्टी का पुतला बोल कैसे पा रहा था। कुकरू अपने पापा मम्मी से मिलकर बहुत खुश होता है और वो बताता है कि उन्होंने हमारी मदद की है। ये सब सुनकर वो सब कबीले वाले Doraemon और सबका शुक्रिया अदा करते हैं। उसके बाद शिजुका कहती है क्यों ना हम इन्हें जापान ले चले, और Doraemon उन्हें बताता है वो सब हमारे देश चले जहां उनको कोई परेशानी नहीं होगी, और वो उन्हें एनीवेयर डोर की मदद से वहां ले जाता है। उसके बाद हम तुलसी तांबा को देखते हैं जो अपने आप जुड़ जाता है और उठकर कहता है उसका बदला मैं ज़रूर लूँगा, और वहाँ से चला जाता है। उसके बाद Doraemon और सब मिलकर पेट्स को ढूंढते हैं पर वो पेट्स उन्हें नहीं मिलते, जिसके कारण नोबिता बहुत सैड हो जाता है। फिर रोशनी के कबीले के लोग जापान में अपनी नई दुनिया बनाने लगते हैं। वहाँ उनकी मदद जियान सुनियो भी करते हैं, पर नोबिता पेट के न मिलने पर सैड होकर नदी के किनारे बैठा हुआ होता है। तभी कुकरू उसके पास जाता है और उसे अपने पेट के बारे में बताता है कि उसका भी एक पेट था जो भेड़िया का बच्चा था।
पर एक दिन हिरण का शिकार करते समय वो हिरण के साथ खाई में गिर गया था, पर कुछ दिनों बाद वो वापस उसके पास आ गया था। ये सुनकर नोबिता खुश हो जाता है। उसके बाद रात में रोशनी के कबीले के लोग जश्न मनाते हैं और उसकी दावत डोरेमोन और सबको भी देते हैं और वो अपने ये नई दुनिया से काफ़ी खुश होते हैं। अगली सुबह डोरेमोन और बाकी सब अपनी दुनिया के लिए रोशनी के कबीलों से अलविदा लेकर निकल पड़ते हैं। दूसरी तरफ गीगा ज़ॉम्बी को दिखाया जाता है जो अपने वफादार से कहता है, आखिर ये हो क्या रहा है, मेरे पास बहुत कम लोग हैं या तुम्बिका का किला बनाने के लिए। तुलसी तांबा बताता है कि उनकी मदद करने डोरा ज़ॉम्बी आ गया है जो कि आत्माओं का सुल्तान है। ये सुनकर गीगा ज़ॉम्बी जोर जोर से हंसने लगता है। इसके बाद हमें नोबिता, जियान और सुनियो का स्कूल दिखाया जाता है, जहां टीचर उन तीनों को क्लास से बाहर कर देता है क्योंकि वो क्लासरूम में सो रहे होते हैं। घर जाते वक्त नोबिता सबसे कहता है, हमें कल फिर से वहां जाना चाहिए। उसके बाद वो घर आ जाता है, जहां डोरेमोन अपने गैजेट के मदद से तुलसी तांबा के हाथ को चेक कर रहा था, जहां उसे पता चलता है ये वापस जुड़ जाते हैं, जिसका मतलब वो अभी भी खतरे में हैं। इसलिए वो सब मिलकर वापस उस जगह पर जाने के लिए निकल पड़ते हैं। वहां जाकर वो देखते हैं कि वहां सब तहस नहस हो चुका है और वहां कोई नहीं है। तभी वहां गीगा ज़ॉम्बी की शैडो आती है और वो कहता है, मैंने अपने लिए नए गुलाम कैद किए हैं, उनकी मदद करना चाहते हो तो टोकोयामी के किले पर आ जाना, पर याद रखना तुम वापस नहीं जा पाओगे। और जोर जोर से हंसने लगता है। जियान उस पर हमला करता है पर वो गायब हो जाता है। डोरेमोन और बाकी सब टोकोयामी किले के लिए निकल पड़ते हैं। रास्ते में उन्हें बर्फीले पहाड़ मिलते हैं, जहां आधी रास्ते में उनके बैम्बू हेलीकॉप्टर की बैटरी खत्म हो जाती है। उस बर्फीले पहाड़ में सबको बहुत ठंड लग रही होती है, जहां डोरेमोन उन्हें बताता है उसके गैजेट वाले ड्रेस की वजह से ही वो यहाँ खड़े हैं, क्योंकि यहाँ का टेम्परेचर माइनस फिफ्टी डिग्री है। तभी डोरेमोन वहाँ से आगे जाने के लिए एक गैजेट निकालता है, जिसकी मदद से वो 300 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से वो आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद वो आगे बढ़ते हैं। कुछ दूर जाने के बाद वहाँ बर्फीला तूफान आने लगता है। एक गुफा देखकर डोरेमोन वहां रुकने का डिसाइड करता है, पर गुफा में जाने के बाद उन्हें पता चलता है कि नोबिता उनके साथ नहीं है। ये देखकर सब बहुत परेशान हो जाते हैं। तभी डोरेमोन अपने गैजेट से नोबिता को ढूंढने को कहता है और वो गैजेट नोबिता को ढूंढने निकल पड़ता है। पर तभी रास्ते में तुलसी तांबा उसे पकड़कर गीगा ज़ॉम्बी के पास ले जाता है और उसे नष्ट कर देता है, जिसे देखकर गीगा ज़ॉम्बी बहुत खुश होता है। दूसरी तरफ जियान को गुफा के अंदर सीढ़ियां दिखती हैं उसके बाद हमें नोबिता को दिखाया जाता है जो बर्फ के तूफानों के बीच चल रहा होता है और उसे बहुत ठंड लग रही होती है और वो अपनी फैमिली को याद करने लगता है। पर तभी वहाँ एक हाथी आता है जो नोबिता को सूप देता है। नोबिता को लग रहा होता है वो सूप सुजुका ने उसे दिया है और वो सपना देख रहा है और वो हाथी उसे एक बॉक्स देता है और कहता है तुम अगर अंदर किसी तरह पहुंच जाना तो इसे खोल के बटन दबा देना। उसके बाद वो हाथी वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ डोरेमोन, जियान, सुनियो और शिजुका सीढ़ियों से नीचे आते हैं जहां अंधकार के लोग रहते हैं। उन्हें मार के वो आगे बढ़ते हैं जहां उन्हें बहुत लोग दिखते हैं जिन्हें बंदी बनाकर काम करवाया जा रहा था। वहां कुकरू और उसके कबीले के लोग भी थे। डोरेमोन अपने गैजेट अल्ट्रा टाइम वॉच की मदद से समय को रोक देता है जिसका असर उनके अलावा सबको हो जाता है। डोरेमोन उन सबको वहां से निकालने के लिए एक और गैजेट पास थ्रू का इस्तेमाल करता है, पर डोरेमोन उस गैजेट को चेक करने अंदर जाता है जहां वो गीगा ज़ॉम्बी के ऑफिस में पहुंच जाता है। गीगा ज़ॉम्बी डोरेमोन के पास जाता है। ये देख के डोरेमोन घबरा जाता है क्योंकि उसने समय को रोक के रखा था। गीगा ज़ॉम्बी बताता है उसने समय को चला दिया है और उसने खुद डोरेमोन को अंदर आने दिया। डोरेमोन समझ जाता है गीगा ज़ॉम्बी फ्यूचर से आया है जो वक्त को बदलकर दुनिया पर राज करना चाहता है। गीगा ज़ॉम्बी कहता है आखिर तुमने मुझे पकड़ ही लिया, पर मैं दुनिया में राज करना चाहता हूँ। डोरेमोन उसे टाइम पेट्रोल से पकड़वाने की बात करता है, पर गीगा ज़ॉम्बी बताता है टाइम पेट्रोल जमीन के अंदर नहीं पता कर सकती और वो यहाँ नहीं आ पाएंगे। डोरेमोन गीगा ज़ॉम्बी पर हमला करता है, पर गीगा ज़ॉम्बी के हमले से डोरेमोन बेहोश हो जाता है। तुलसी तांबा भी जियान, सुनियो और सुजुका को बंदी बना लेता है। दूसरी तरफ नोबिता की नींद खुलती है जहां वो सबको ढूंढने लगता है, पर तभी वहां नोबिता के पेट्स आ जाते हैं जिन्हें देखकर नोबिता बहुत खुश हो जाता है और उनके साथ डोरेमोन और सबको ढूंढने लगता है। इधर गीगा ज़ॉम्बी डोरेमोन और सबके ऊपर एक टाइगर छोड़ देता है, पर तभी नोबिता वहां आकर सबको बचा लेता है और सब वहां से भागने लगते हैं, पर गीगा ज़ॉम्बी वहां के सारे रास्ते बंद कर देता है। डोरेमोन के पास भी अब कोई गैजेट नहीं होते जिसके मदद से वो वहां से निकल सके, पर तभी नोबिता उस बॉक्स को देखता है और उसे खोलकर रेड बटन दबा देता है। दूसरी तरफ हमें पता चलता है वो हाथी के अंदर टाइम पेट्रोल का इन्वेस्टिगेटर होता है जो गीगा ज़ॉम्बी का पता लगाने के लिए इन्वेस्टिगेट कर रहा था और वो अपने यूनिट में इन्फॉर्म भेज देता है और टाइम पेट्रोल के सारे लोग गीगा ज़ॉम्बी के ठिकाने पर जाने के लिए निकल पड़ते हैं। डोरेमोन और सबके पास टाइम पेट्रोल के आदमी आकर उन्हें वहां से बाहर निकाला जाता है।
और गीगा ज़ॉम्बी को टाइम पेट्रोल के लोग अरेस्ट कर लेते हैं और वहाँ जितने भी लोग बंदी थे उन्हें रिहा करवा दिया जाता है और गीगा ज़ॉम्बी के ठिकानों को नष्ट कर दिया जाता है। उसके बाद टाइम पेट्रोल वाले नोबिता के पेट्स को अपने साथ ले जाते हैं फ्यूचर सफारी में, जहां वो उनका अच्छे से ख्याल रख सकें। ये सुनकर नोबिता बहुत सैड होता है और पेट्स भी बहुत सैड होते हैं, पर नोबिता वादा करता है वो उनसे मिलने जरूर आया करेगा। और इसी के साथ मूवी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है।